नमस्कार, Bharat Tv में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। आज हमारे साथ में युवा मोर्चा की मंत्री नताशा धवन जी हैं, भाजपा जिला शाहदरा से। साथ ही साथ अगर बात करूं तो समाज सेवक भी हैं। हालांकि इनकी एक एनजीओ भी है जिसका जिक्र ये अक्सर करती नहीं है, फिर भी हम कर देते हैं। मेरी गरिमा मेरा अभिमान एनजीओ है। लेकिन आज बात करेंगे भाजपा की। भाजपा की इसलिए क्योंकि Delhi में उपचुनाव है पांच सीटों पर। मैडम भी लगातार गई हैं अलग-अलग जगहों पर और जा कर के इन्होंने लोगों से यही कहा कि वोट दें। आज भी इन्हीं से यही चर्चा करेंगे। मैडम, भाजपा को वोट क्यों दें?
मैडम, पहले तो भाजपा राष्ट्रीय हित पार्टी है और जैसे आपने देखा होगा कल्याणपुरी में जिनको कैंडिडेट हैं जो हमारे, उनको आ, समझ लो ज़मीन से उठा के भाजपा ने आसमान में बैठा दिया। तो इससे ही आप पूरा मेथड लगा सकते हैं कि भाजपा किस तरह की पार्टी है। ना भाजपा पैसों में बिलीव रखती है, ना किसी चीज़ के लिए बिलीव करेगी। भाजपा सिर्फ ये कहती है कि तुम मेरे लिए समाज सेवा करो, मैं तुम्हारे लिए समाज सेवक बनूँ। जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं कि मैं एक प्रधान सेवक हूँ, इनका सीधा सीधा एक ही टारगेट है, बंदा गरीब हो या कैसा भी हो, वो उनको हमेशा अपने बराबर का ही बना के रखते हैं।
यानी कहा जाए जो एक आपका सिद्धांत है कि जो लाइन में सबसे अंतिम में जो व्यक्ति खड़ा है उस तक सुविधा पहुंचे भाजपा की खास तौर पर, क्या यही?
बिल्कुल बिल्कुल मैम, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि भीड़ बहुत जगह देखी होगी, भीड़ में से एक को चुनना सिर्फ भाजपा ने सीखा है।
अगर संगठन की बात करते हैं तो कल आपने शक्ति प्रदर्शन किया, चाहे वो गौतम गंभीर जी हो, आदेश गुप्ता जी हो, लगातार खचाखच भीड़ थी कल्याणपुरी में। क्या कहेंगी, आम आदमी पार्टी कहीं ना कहीं सूरत में सत्ताईस सीटों पर आ गया, क्या लगता है Delhi से सूरत पहुंच गए, क्या लगता है Delhi में आम आदमी पार्टी टक्कर देगी या भाजपा अपने आप में जो चल रही है वो और अच्छा प्रदर्शन करेगी?
भाजपा कल्याणपुर से चारों खाने चित करके ही निकलेगी, क्योंकि कल का प्रदर्शन में भी शायद मैंने एमपी के भी इलेक्शन में नहीं देखा था। जो कल का प्रदर्शन हुआ है वो सबसे बड़ा तमाशा आम आदमी पार्टी को था। इतनी पब्लिक आज तक उन्होंने इकट्ठी नहीं करी है।
अगर बात करें Delhi की तो क्या वोटों के लिए कैसे अपील करेंगे? पांचों सीटों पर इलेक्शन है, खास तौर पर युवा आप हैं, महिला भी हैं, लगातार समाज सेवा की है, क्यों वोट करें? हम भी यही कहेंगे कि वोट करना चाहिए, लेकिन मैडम आप अपील करें।
मैं ये कहना चाहूँगी, जो पार्टी तुम्हारे बारे में सोचती हो, तुम्हारे परिवार के बारे में सोचती हो, उस पार्टी को अपना परिवार बनाएं और भाजपा को ज्वाइन करें। ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर राष्ट्रीय हित तक और अपनी बात रखना चाहते हैं तो नरेंद्र मोदी जी को ही सपोर्ट करें। धन्यवाद।
अगर मैम, क्योंकि बंगाल में भी उप चुनाव की तारीखें लगभग तय होने को है और पाँच आठ चरणों में इलेक्शन होना है, क्या लगता है इस बार भाजपा वहां भी कमल खिला देगी?
बिल्कुल बिल्कुल, दीदी तो घुटने टेक ही चुकी हैं वैसे भी, अब तो दीदी का चांस खत्म हो चुका है, अब भाजपा है और आने वाले समय पे आप देख लीजिएगा दीदी भी हमारी भाजपा ही ज्वाइन करेंगी।
अगर <laughs> ये तो पहली बार ऐसी हंसी वाली बात मैंने सुनी है, क्योंकि सच्चाई ये है कि आजकल वक्त का पता नहीं चलता कौन व्यक्ति किस पार्टी को ज्वाइन कर ले, ये राजनीति है जी, कुछ नहीं कह सकते। और जैसा कि इनका कहना दीदी भी भाजपा ज्वाइन कर सकती है, तो वक्त बताएगा। अगर मैडम झिलमिल वार्ड की बात करते हैं तो युवा मंत्री होने के नाते लगातार आप लोगों के बीच में उतरती हैं, महिलाओं के लिए कुछ ना कुछ नया करने की आप हमेशा ललक में रहते हैं। क्या इस बार नया सोच रही हैं महिलाओं को उठाने के लिए और युवाओं के लिए खासतौर पर?
एक तो मैंने अपने क्षेत्र में अपना ऑफिस खोला है, जिसमें महिलाओं को मोदी जी की एक योजना है, स्त्री रोजगार योजना, जिसके तहत मैंने यहाँ पे एक टेंडर लिया है महिलाओं को घरेलू काम के लिए और घर पे बैठ के उन्होंने काम करेंगी, चाहे वो पैकिंग का हो या कोई भी हो, वो काम हमारा नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ बच्चों को फ्री में ट्यूशन पढ़ाने का और महिलाओं को कंप्यूटर कोर्स सिखाने का है। आप कभी भी आएँ, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं और कंप्यूटर सिखा के उनको जॉब का भी कराएंगे। आत्मनिर्भर जो मोदी जी ने चालू किया है उसको हम बढ़ावा देंगे।
कहीं ना कहीं युवाओं के लिए वाकई में बहुत अच्छी पहल नताशा जी ने की है, क्योंकि महिलाएं हों या युवा हों या हमारे बच्चे हों, पढ़ाई बहुत ज़रूरी है। आने वाले समय में स्कूल भी खुल जाएंगे और एजुकेशन, क्योंकि इस टाइम पर पेपर का टाइम है, तो मैडम ने फ्री ऑफ कॉस्ट, मैम कोई शुल्क नहीं है, फ्री है पूरी पढ़ाई जो है वो आपको ट्यूशन जो है वो बिल्कुल फ्री मिलने वाला है।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं मैम,
आप आराम से बच्चों को भेजिए। अगर मैम बात करें महिलाओं को रोज़गार देने की, तो बड़ा अच्छी पहल आप करने जा रहे हैं। क्या इसकी कोई रजिस्ट्रेशन के चार्जेस हैं या कैसे व्यक्ति आप तक पहुंच पाए?
नहीं मैडम, एक्चुअली प्रधानमंत्री रोज रोजगार योजना जो है वो मुझे टेंडर जो मिला है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसमें रॉ मटेरियल वगैरह उन्हीं की तरफ से ही रहता है, प्रधानमंत्री जी की आवाज़ सॉरी योज, योजना की तरफ से ही रहता है।
आ, हाँ
तो उसमें जब हमारा ही कोई मोदी जी चार्ज नहीं ले रहे तो हम पब्लिक से कैसे लेंगे?
बिल्कुल, यानी ये पूरी तरीके से निःशुल्क है। महिलाएं आए। झिलमिल वार्ड की बात करें तो नताशा जी हालांकि पूरे शाहदरा जिला की युवा मोर्चा की मंत्री हैं, लेकिन खास तौर पर झिलमिल क्योंकि आपके नियर बाई पड़ेगा, आप आराम से ये रोजगार लगा सकते हैं, काम कर सकते हैं मैडम के साथ में। और और भी कई कोर्सेज आप चर्चा कर रहे थे, हालांकि इस विषय पे जल्दी ही हम एक और इंटरव्यू करेंगे मैडम के साथ में। फिर भी मैम क्या लगता है कि अगर जोड़ने के लिए व्यक्ति से अगर आना चाहें ऑफिस तो क्या पता है या फिर कोई फ़ोन नंबर अगर आप बता पाएँ?
जी मैम, मेरे यहाँ पे पता है डी दो सौ सोलह झिलमिल कॉलोनी में है और contact number eight double four seven three triple seven nine five है। और हाल ही में हम ई डब्ल्यू एस के फॉर्म भर रहे हैं, जिसके बारे में मैंने फेसबुक पे डाला है, वो भी निःशुल्क है। आप आएँ, अपने बच्चों को अच्छा भविष्य देने के लिए प्राइवेट स्कूल में पढ़ाएँ और मेरी तरफ से एक अच्छे स्कूल में बच्चा एडमिशन करा के पढ़ सके, इससे अच्छी मेरे लिए कोई बात ही नहीं है।
वाकई में ये बहुत अच्छी पहल होगी। चलते चलते यही अपील Bharat Tv करेंगे और नताशा धवन जी भी कि युवा हैं, महिलाएं हैं या बुजुर्ग हैं या नए वोटर हैं, आप वोट देने ज़रूर जाएं। फैसला आपको करना है, बटन आपको दबाना है। मैडम किसका बटन दबाएं आप, क्या?
भाजपा का बटन दबाना है और भाजपा को ही विजय कराना है।